चाह बेसिकली लेब 8 मिस ने ट्रेवर्सल मेथड्स की दी ती तो ट्रेवर्सल मेथड्स हमारे पास बेसिकली टोटल चाहर है सही है बेस लेवल पे देखेंगे तो हमारे पस दो मैधर्ड होते है एक depth first approach होती है और एक breath first approach होती है सही है depth first approach का मेरे खासर सभी को शाद याद होगा पता भी होगा हमारे पात बेसिक लेकर हमें एक सिंपल सा बेसिक ट्री ले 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 सही जैसे क्या कहते हैं ठीक है तो उसकी ट्रेवर्सल तो हर कोई को बैसे कर लेकर ठीक है अच्छा कोडिंग के वक्त हमारे पास जो सबसे असान चीज होती है हमें प्रॉब्लम का कोई एक दम हमें स्पेसिफिक कैसे देखने हैं पड़ते हैं कॉंपलेक्स कैसे लेकिन जब हम अपना कोड लिख रहे होते हैं तो हम बेस के इसको देखके लिख सकते हैं इससे मुराद के वह भी बदाता हूँ ठीक है अच्छा हमारा जो बिसिकली क्या कहते हैं अगर हम एक सिंपल सा ट्री बनाएंगे लाइक वाई हमारा रूट नोट हो जाएगा सही है एक्स उसका लेफ्ट चाइड हो जाएगा सही है और जी उसका राइड चाइड हो ठीक है हमने सपोस करिए कि लाइक एक्स जो है वाई से चुटा है और जी जो है वाई से बढ़ा है ठीक है सही है अगर हम अलफ़वेटिकल और को ले वे के चलें तो इस तरह से कैंड अफ बन जागा भी एस टी एक्स यजी का ठीक है मैं पर ठीक है और हम इसका परी और करेंगे तो हम यह से साट करते हैं सही पर फिर एक्स पर जाते हैं तो जी आ जाएगा तो लाइक सबसे पहले हमारे पास वाय आ रहा है सही है फिर हमारे पास एकस आ रहा है फिर हमारे पास जी आ रहा है ठीक है यह हमारा बेसिकली प्री ओर्डर है ठीक है अच्छा प्री ओर्डर में हमारे पास एक खास बात होती है वह यह होती है कि क्या कहते सबसे पहले है उसके बाद आता है उसके बाद पिर राइट नोड आता है या राइट चैल्ड के लो जो भी के लो ठीक है ठीक है अच्छा इन ओरडर में हमारे पास बेसिकली हम लाइक अगर वही लाइन ट्रेसिंग वाले मेथड को इसको भी दोमनेट इगनोर करना ठीक है अगर लाइन ट्रेसिंग मेथड को अगर हम फॉलो करें और इन ओरडर निकालने के लिए तो वाइस हमने स्टार्ट कर रहा हम एक्स तक आये सही हम एक्स से नीचे घूमते वे जब जा रहे थे तो हमने एक्स को लिग दिया इन ओरडर के अंदर अपने ठीक है और बैसिकली क्या कहते हैं पिर एक्स के नीचे से गुम उह य की तरफ गया तो हमने फिर य को लिग दिया और फिर बैसिकली हमने जैड की तरफ हाई और जैड की तरफ से नीचे गूं के जा रहे थे तो जैड आगी है ठीक है तो बेसिकली अगर वो लाइंटरिसिंग मेथड़ वाली जो शान ना थी वीडियो शेयर करें थी अगर उसको भी देखोगे तो उसने भी तो जो बोग्रेमी करें ट्राइए वाली अक़राखोच में ऊंगराए रैक्स आगरी जाया है दिखाइए डिखाई तो हमारे पशेयर के सब वहाँ है केदा है तो चैनल पास बास आख आतीर उग वहां पिसकली क्या कुण जा रहाए है एक्स फारोल्स ब sentiment एक सिंबल three basically ठीक है परी ओर में जाएंगे प्री ओर मी होता है जब हम एक नोट को जब टीसरी बार विजट करते हैं तो हम उसको पहली बार विजट करते हुए एकस पर एली बार है X के नीचे से उसको visit करा सहीं दूसरी पार फिर X के X से Y की जाते हुए X को तीसरी बार visit करा तो सबसे पहले X आएगा ठीक है? फिर उसके बाद हमने Y को तीसरी बार visit करा है हम क्या कथिए है Z की तरफ आ रहे है हमने Z को हमने प HOLM तो यहां पर हमारे पास हो जाएगा बेसिकली क्या कहते हैं हमारे पास बेसिकली यह चीज आ जा रही है ठीक है तो यह हमारे इस बेसिक ट्रीका य, a, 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 a यहां पर logic क्या लग रहे है सही code में तो हमें असल चीज logic डाल लिया तो अगर हम इसकी logic देखे ना तो सबसे पहले root node आई है सही य आया फिर उसके बाद left node आई एक साय पर उसके बाद right node आई है जी आ गया ठीक है तो हमने basically हमारा जो order था वो pre order के अंदर हमने किस तरह traverse कर रूट को फिर left को फिर right को ठीक है अच्छा in order के अगर बात करें तो in order में जो basically depth first के अंदर है जो तीनो order का जो नाम basically है यह pre in और post यह basically एसल में root की position बना रहा है ठीक है pre में root सबसे पहले आगया in order में root मिडल में आगया ठीक है यहां पर जैसे सबसे पहले x left child फिर right child फिर आएगा y तो सबसे पहले x z और फिर y root आखर में ठीक है तो यह असल जो हमारी जो basic logic है ना वो यह pre order की post order की यह logic है sorry pre order की यह logic in order की यह logic और post order की यह logic हमें basically क्योंके code में repetition तो कराने तो हम functions वगर को बार बार कॉल वगर करार होते हैं यह सारी चीज़ है loops लगते है ठीक है तो basically हमें basic logic implement करने होगी code के अंदर ठीक है अच्छा तो basically यह जैसे देख लिया हुआ कि pre order traversal का यह code लिखा हुआ है ठीक है तो pre order traversal में सबसे पहले तो root node हम pass करेंगे सही है ठीक है अभी इसको इसको इसका ना पहले इसको कर लाते हैं काम करते हैं basically हमने यहां पर root node pass करेंगे ठीक है मिसाल के तोर पे अगर हमारा tree empty है सही है अकर हम empty node provide कर रहे हैं या खाली tree provide कर रहे हैं तो हमारे यहां पर root null हो ठीक है तो क्या करते हैं हाँ सही है अगर हमारा root null हो जाएगा तो यह direct यह string return कर रहा है हम इसको अलग से print करवाना पड़ेगा ठीक है तो अगर root हमारी null होगी ना तो हम वहीं पर return करवा देंगे कर रूट node is empty इस तरह गएगा ठीक है यह exceptional case है एकदम सही कि tree हमारा exist ही नहीं करता है या खाली tree पड़ा हूए हमारे बास सही मान लो यह case हमारा नहीं है हमारे tree normal cases में होगा ठीक है exist कर रहा होगा तो हमने text की string को like initialize करवाया ठीक है empty string है अभी सही है सबसे पहले हमने क्या कहते है text में सही है root की value थी सही है उसको string में convert करेंगे सही है text के अंदर add करवा दिया यहां पर और उसके बाद एक space print करवा दिया ताके एक ही line में जब सारी values print होंगी ना ठीक है एक बार ऐसी चला के दिखा दे तो मैंसे सही है like यह pre-order को अगर हम तो like जैसे यहां पर भी root node 3 थी था सही है तो कहने का मकसद यह के like यह spaces है नहीं यह वह spaces है जो मैं बोलना चाहाँ था सही है ठीक है example पर भी बात में आएंगे सही पहले basic देख लेते हैं ठीक है तो यहां पर हमारी यह चीज़ हो जाएगी सही उसके बाद हमने अभी हमने सिर्फ text के अंदर root के value print करवाई है ठीक है अच्छा हमारा जो basically code है वो तीन step में break हुआ है pre-order, in-order, post-order तीनों का code ठीक है सही वो तीन steps का है सही है अगर हम गौर करें सही है pre-order में हमें क्या करना था सबसे पहले root करवानी होती थी print सही है फिर left node सही है फिर right node सही तो सबसे पहले हमने क्या करा text के अंदर क्या add कर दिया root.key को add कर है और space print भी add कर दिया root root की value सबसे पहले प्री-order में हमें क्या करना था root की value सबसे पहले एड़ करना थी तो इसको सबसे पहले add कर दिया ठीक है अच्छा दूसरा हमने क्या करना है हमें left node पर जाना है अगर left node मौजूद है तब तो नहीं जा सकते तो हम वहीं जाक कर रहे हैं कि अगर left node नहीं है तो left node की तरफ चलो तो अगर हम yxz की सबसे पहले example ले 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 ना तो सबसे पहले अगर हमने y हम initially provide करेंगे pre-order के अंदर root हमारी null होगी नहीं यह चलेगा नहीं text की string हमने initialize करवाई और उसके अंदर हमने क्या करा root.key को add करवा दिया उसकी key add कर रहा है और space add करवा दिया ठीक है उसके बाद हमें क्या करना हमें left की तरफ जाने pre-order के मताबिक root का हमारा काम हो गया अब left की तरफ आना है ठीक है root.left नल है के नहीं है ठीक है हमने चेक कर रहा है हमने वहाँ पर क्या करा के हमने यहां पर pre-order reversal को call करवा दिया दुबारा root.left पर और उसको add करवाया text में ठीक अब यहां पर देखो हो क्या रहा है ठीक यह pre-order reversal को दुबारा recursion लग रहा है root.left में हमारे क्या था x मौझूद था ठीक है अब इसको x के नजरिये से देखो x हमने यहां पर इंसर्ट करा null तो था नी string text की क्या होगी initialize होगी अब यह recursion में x के लिए ठीक है text के अंदर हमने क्या करते है x की value add करवाई x के ना right में है ना left में कोई node है न यह चलेगा ना यह चलेगा direct यह क्या कहते है यह वाला return text हो जाएगा यानि सिर्फ x की value return हो जाएगी ठीक है और जब x की value return हो जाएगी वह पिस से control y वाले preorder function चला था ना जो y के लिए चला था असल में वापिस control उसके पास आ जाएगा यहाँ पर x की value आ जाएगी वापिस से return हम text करवा रहे थे x हमने return करवाई थी x की value ठीक है जब यह x के लिए चला था ठीक है फिर उसके बाद वापिस से control के इसके पास आ जाएगा जो y वाले के लिए function चला था ठीक है तो यहाँ पर x की value आएगी वह x की value add हो जाएगी इधर ठीक है सभी जब x की value add इधर हो जाएगी तो हमारे पास y पहले से था x हमने यहाँ पर add करवा लिया ठीक है अब z बागी है तो z कहाँ पर right में तो हम अब चेक करेंगे right null है की नहीं right null है right में z मोजूद है हमने दुबारा से text में add करवाने preorder add करवाने z का ठीक है हमने वह पर इसको z के तौर पर call करवाया recursion के अंदर सही है यहाँ पर root हमारा null होगा नहीं क्यूंके z हमने provide कर आगा ठीक है z के लिए z वाले function में एक नही text initialize हुई string सही है उसके अंदर हमने z की value add करवाई space वगर add करवाई ना z के left में कुछ है ना z के right में कुछ है ठीक है direct z की value क्या हो जाएगी return हो जाएगी अच्छा जब z की value return हो जाएगी आपस से control y वाले function के पास आजाएगा जब y वाले function के पास control आपस आएगा तो यह यहां पर क्या value generate कर रहा था z generate कर रहा था z add हो जाएगा text के अंदर सही है और फिर direct यहां से return text हो जाएगा और जो भी हमारा system as out वगर होगा उसके अंदर यह value direct जाएगी और print हो जाएगी y x और z ठीक है अच्छा यहां पर in order के अंदर बस यह चीज note करो pre order in order post order में असल फर्क है सही है pre order में कहा है root सबसे पहले है सही है left right है in order में क्या हो जा रहा है root जो है न वह कहा चला जा रहा है left और right की बीच में चला आ रहा अब यहाँ पर यह चीजँ देखो कि root कॉनसी चीज़ calculate कर रही थी सब्सक्राइब जो दो चीज़ याद रखने है function बनाते वे route कॉन calculate कर रहा है left कॉन calculate रहा है ठीक है यह वाली जो string है यह root calculate कर रही यह जब हम in order में जाएंगे, तो हम क्या करेंगे, इसको क्या करते हैं, इसको नियान बीच में लाएंगे, ठीक है, तो सबसे पहले हमारा क्या calculate हो जाएगा, left calculate हो जाएगा, सही है, फिर हमारा root calculate होगा, फिर हमारा right calculate होगा, ठीक है, तो यह हमारा in order बन जाएगा, अगर इसको post order म और शबसे नीचे ले आएंगे story और सबसे नीचे ले आने केबाद सबसे पहले in-post order में हमारी सबसे पहले left घर right συμदूआ पहले left चख को गा उसके बाद right पोगा उसके बाद हमारी Our única सही है, और यह recursively, recursive recursive fled है, तो एक pre-order बनाद आदे आथे RIGHT इसको वापस एकर लेता हूँ और उनके फंक्शन दिखा देता हूँ इसल प्री ओर्डर गए ठीक है अच्छा सही इन ओर्डर में देखो यहां पर वह यह वही चीज है ठीक है कि रूट चैको रही कि नल है कि नहीं सही है हमने एक empty string initialize करवाई और फिर क्या कहते हैं और सबसे पहले इन ओर्डर के अंदर root.left चेक होता है सही है root.left को हम calculate वगरे करते हैं फिर हम root को calculate करते हैं फिर हम उसके right को calculate करते हैं और फिर return करवाते हैं ठीक है यह in order हो गया ठीक है post order में आओगे post order में भी वही चीज़ है सबसे पहले root को बस चेक करना होगा के null है के नहीं ठीक है उसके बाद text वगरे को initialize करवाया ठीक है और फिर उसके बाद क्या कहते हैं हमने सबसे पहले left को print करवाते हैं post order में फिर right को print फिर root को print सही है और फिर return सही है यह चीज़ बस और कुछ इसमें खास चीज़ है मेरे खालते वैसे तो समाज आगी होगा बाकी एक यह चीज़ में बताना चाहरा था के ठीक है मैंने जो example लेवी थी मैंने यह example लेवी थी प्रिंट हो रही थी ठीक है क्या कहते है ठीक है ठीक है यह example प्रिंट हो रही है तो अगर इसका वैसे तुम लोग चाहो तो ऐसी जहन में भी बना लो वीडियो पाउस करके ठीक है सही है तो यह हो जाएगा ठीक है असल चीज़ वस एक paper में यह ध्यान रखना के आम तोर पे क्योंके अगर इसका लिखना आया मिसाल दे रहो क्योंके पेपर पे लिखना आया ठीक है अगर इस तरह की चीज़ होगी हरकोई copy paste मारेगा तो आम तोर पे और copy paste मारने के बाद क्या करोगे तुम सिर्फ यहां पे इसको change कर दोगे इसका नाम जब इसको copy paste मारोगे न ठीक है क्योंके और उपर और अंदर क्या करोगे तुम इसको सिर्फ lines को उपर नीचे कर दोगे अंदर ना सिर्फ lines को उपर नीचे नहीं करना है एक चीज यह ध्यान देना क्योंके यहां पे रिकरिजन लग रही है तो जब pre-order का traversal जब call कर रहे हो गए सही pre-order traversal का हमने function बना रहे मिसाल के दौरबर में इसने तीनो बनाने दिये ठीक है तो एक चीज आम दौरबर में भी paper में paper लिखते वह नहीं ना शायद यह गलती ना लेकिन वैसे editor पर हो जाएगी यह ठीक है तो हम वापस से यहाँ पर pre-order को ही call कर रहे है ठीक है ठीक है और in order में जब काम कर रहे है तो in order के function के अंदर root.left पहले है text root की value बीच में निकाली और फिर right की value आखर में निकाली वह सब तो सही है लेकिन जब हम recursive में call कर रहे है तो recursive में यहाँ पर in order traversal को ही call कर रहे है और यहाँ पर right की value भी calculate करते हुए in order traversal को ही recursive में call कर रहे है आम तोर पर copy में यह होता है copy editor पर traversal का code चापते हुए कि इसको like बस copy कर रहा paste कर रहा दूसरी जगा सही इसका duplicate function बना है सिर्फ main heading हम change कर देते है like main function का नाम और अंदर जो होते न अंदर प्री order और जैसे इसको अगर मैं मिसाल के तौर पर कर के दिखा दे रहा हूँ लग अगर इस तरह में इसका मिसाल के तौर पर copy बना रहा हुए और यहाँ पर अगर मैं इसको in order कर दे रहा हूँ ठीक है इसको in order अगर मैं कर दे रहा हूँ सही है आम दोर पर यह कर लिया और उसके बाद क्या कि सिर्फ text को सिर्फ text को बीच में कर दो ठीक है और यहाँ पर आम दोर पर लोग basically इसको in order करना और इसको in order करना भूल जाते है इसी तरह ये चीज पोस्ट रॉडर में भी ध्यान रखे हैं सही है इसमें बंड़े नहीं मारतेना वरना ये खाफी व्हाल का बंड़े हैं सही है ठीक है और फिर हमारे बास बेसी कि लिए आजाता है एक सेकंड ठीक है इसके बाद हमारे पास क्या है